नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। आज के विषय में बात करूं उससे पहले मैं थोड़ा सा बताना चाहता हूं ये क्या होता जा रहा है। Shilpa Shetty, जिसका पति raj kundra आज गिरफ्तार है अश्लील फिल्में बनाने के उसमें, वहीं पे Shilpa Shetty को बुलाया जा रहा है किस इवेंट्स में, जहां पे लाइफ सेविंग इनके ऊपर इवेंट हो रहे हैं। वहां पे बॉलीवुड की हस्तियों को बुलाया जाता है जो गलत चीजों में लिप्त रहती है, ड्रग्स ये सब करती है, और वही लाइफ सेविंग इवेंट्स में जाएंगे, रिलीफ के ऊपर बातें करेंगे। दोहरा चरित्र आपके सामने, ठीक है। तो Shilpa Shetty first public appearance करने वाली है raj kundra की गिरफ्तारी के बाद, और ये एक इवेंट में कर रही है जहां पे ऑक्सीजन कंसंट्रेटर ये सारी चीजों के ऊपर बात की जाएगी और मुहैया कराने की ऊपर चर्चा की जाएगी। चलिए देखिए हम्म, बेशर्मों को। चलिए अब बात करते हैं raj kundra को लेके। आखिर वो कौन सी एक्ट्रेस है जिसको raj kundra ने जबरदस्ती किस करने की कोशिश की? ये है sherlyn chopra. जी हां, sherlyn chopra ने mumbai police को जाके, क्राइम ब्रांच को जाके गवाही दी है, सबूत दिए हैं, जिसमें वो ये बताती है किस तरीके से उनका शोषण कर रहे थे, किस तरीके से सेक्सुअल हरेस कर रहे थे raj kundra उनको। और ये एक बहुत क्लियर माना जा रहा है कि mumbai police sherlyn chopra के स्टेटमेंट को ही आज तर्क के रूप में रखेगी कि raj kundra को बेल नहीं मिलनी चाहिए। इससे पहले भी raj kundra गए थे बेल के लिए, लेकिन उनको बेल नहीं मिली क्योंकि कोर्ट जो था वो संतुष्ट नहीं हुआ raj kundra से, और कोर्ट को लगा कि raj kundra को अगर बेल दे दी जाती है तो ये केस को प्रभावित करेंगे, सबूत नष्ट करेंगे, तो इनको चौदह दिन और जेल में रखा गया। sherlyn chopra ने जो सबूत दिए हैं, जो गवाही दी है, उससे क्लियर होता है कि raj kundra को बेल नहीं मिलेगी। sherlyn chopra ने व्हाट्सएप चैट्स दी जो raj kundra के साथ हुई थी, क्योंकि sherlyn chopra भी इनके साथ काम कर चुकी है इसी तरह के कॉन्ट्रैक्ट में, तो जो कॉन्ट्रैक्ट था वो शेयर किया, व्हाट्सएप चैट्स दी, जिस तरह से धमकी दी raj kundra ने, तो पैसों को लेके, बिजनेस को लेके इनकी जो डील थी उसमें कहा सुनी हो गई थी। अब raj kundra का देखिए, कहा सुनी हुई पैसों को लेके, चलो डील नहीं बनी, लेकिन raj kundra इनके घर पे पहुंचते हैं, जबरदस्ती करते हैं, इनको जबरदस्ती किस करते हैं, किसको? sherlyn chopra को। शर्लिन बचने की कोशिश करती है लेकिन वो अपनी मैन पावर दिखाते हुए उनके ऊपर हावी होते हैं। ये इन्होंने आरोप लगाए हैं, mumbai police को गवाही दी है। यहां पे तो raj kundra बुरे फंसेंगे। देखिए इनके ऊपर चार सौ बीसी की धारा और इतनी सारी धाराएं लग चुकी है पॉर्न एक्ट के तहत, तो यानी कि ऐसा नहीं है कि ये छोटे मोटे केस में जा रहे हैं, ये बहुत बड़े लंबे वाले केस में जाने वाले। और अब तो इनके ऊपर ये इस तरह के और आएंगे कि अटेम्प्ट टू, आप समझ जाओ कि इस तरह के गंदे अगर किसी के साथ आप भाई रेप करने की कोशिश कर रहे हो तो इस तरह के लफड़े में आप बुरा फंसोगे। तो raj kundra की मुसीबतें बढ़ती जा रही है। ये जो करोड़ों का विजन लेके चल रहे थे, सपना लेके चल रहे थे कि अपने भैया प्रोजेक्ट को, hotshot ऐप को लंबा चलाएंगे, लेकिन अब नहीं होगा। और Shilpa Shetty का एक और बता दूं, Capital TV है यूट्यूब चैनल, आपने देखा होगा, तो इनके जो ये मनीष जी है बहुत अच्छा काम करते हैं, निडरता से बात करते हैं। सुशांत केस में इन्होंने निडरता से बात की और बहुत, मतलब ऐसा नहीं है सिर्फ सुशांत केस में, इन्होंने बहुत सही चीज पे हमेशा से बात की है। तो ये निकल के आए, इन्होंने यहां पे भी अपनी बात रखी, बहुत सही आकलन किया। ऐसा नहीं अरे गुलामी करने वाले तो भरे पड़े हैं, लेकिन इन्होंने सही तरह से आकलन करके अपनी बात रखी, सवाल पूछा कि आखिर पति ये गलत काम कर रहा था, पत्नी को नहीं पता था, कि आपकी हिस्सेदारी, आप डायरेक्टर हो उस कंपनी में, उसमें गलत काम हो रहा है और आपको पता नहीं है, लेकिन नोटिस भिजवा दिया। Shilpa Shetty ने इनको नोटिस भिजवा दिया कि एक प्रभावी महिला, बॉलीवुड की एक्ट्रेस, इतनी पैसे वाली, ये काम करती है, सारी चीजें फलाना ढिकाना, और इनकी आप छवि बिगाड़ रहे हो, इनके खिलाफ गलत आरोप लगा रहे हो। भैया पति आपका जेल में बैठा है, आपके ऊपर सट्टेबाजी के आरोप लग चुके हैं, आपकी टीम सस्पेंड हो चुकी है, और अब आपकी माताजी मतलब Shilpa Shetty की मां के ऊपर और फ्रॉड का एक लग चुका है। उसके बाद आप ये बात कर रहे हो कि भाई हमारे जो ये हैं Shilpa Shetty, इनका नाम खराब किया जा रहा है क्योंकि ये बहुत साफ छवि वाले हैं। साफ छवि तो दिख चुकी है इनकी, कितनी साफ है वो आपके सामने है। अब दोस्तों यही है चीज कि ये इस तरीके से पैसों के दम पे नोटिस भेज भेज के लोगों की आवाज दबाएंगे। आपको ध्यान होगा ये इनका बहुत गंदा खेल है कि जब आप इनकी नब्ज पकड़ने लगते हो ना तो ये नोटिस भिजवाते हैं, ये आपकी आवाज को दबाने की कोशिश करते हैं। लेकिन सच्ची पत्रकारिता वो है जो व्यक्ति डरे नहीं और गलत के खिलाफ बोले। और सैल्यूट है, इन्होंने बहुत क्लियर बोल दिया Capital TV ने, डॉक्टर मनीष ने, कि भाई हम नहीं झुकेंगे, पत्रकारिता वही है जो सच्चाई से सही रास्ते पे चले और बोले, और कोर्ट में लड़ लेंगे। बहुत नोटिस पड़े इन्होंने कहा हमने कोयला कोयला घोटाला और बहुत से इसके ऊपर किए और नोटिस आए बड़ी बड़ी कंपनियों को, तो हम डरने वालों में से नहीं है। तो यही चीज है, ये जज्बा होना चाहिए। ऐसे लोग जब तक जीवित हैं, मैं बहुत क्लियर बोलूंगा, ऐसे लोग जब तक जीवित हैं तब तक सही रास्ते पे दुनिया चलेगी, नहीं तो ये Shilpa Shetty जैसे पैसों के दम पे नोटिस भेज भेज के आपकी बोलने की जो आजादी है उसको दबाते रहेंगे। तो दोस्तों यही चीज है समझने वाली, ये जीवन का मूल है कि आप गलत रास्ते पे चलोगे तो आप भाई बुरी तरीके से गिरोगे, जेल में सड़ोगे। तो Raj Kundra की जो आज हालत है वो बिल्कुल सही है। ऐसे लोग सड़ने चाहिए, लंबे समय तक जेल में जाने चाहिए, इनकी पूरी प्रॉपर्टी सीज कर लेनी चाहिए। बच्चों के इमोशनल पोस्ट करवा के सोचते हैं कि जनता को मूर्ख बना देंगे, अब वो समय गया, बिल्कुल गया। तो भाई अब सुधर जाओ, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही है। आप मेरे को फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो। मेरा यूजर नेम जो है आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा। जय हिंद।